अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। आज मैं आपके सामने chutney की दो रेसिपीज़ लेकर आई हूँ। तो सबसे पहले हम बनाएंगे pyaz ki khatti chatni और उसके बाद बनाएंगे imli ki khatti meethi chutney। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं pyaz ki chatni। उसको स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जी जनाब, यहाँ पे pyaz ki chatni बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे imli का पल्प ले लिया है। वो तकरीबन आधी प्याली हम imli का पल्प इस्तेमाल करेंगे इसके अंदर। और इसके अलावा जो मसाले इस्तेमाल करेंगे उसके अंदर दो चाय के चमचे कुटी लाल मिर्ची है, एक चाय का चमचा नमक और एक चाय का चमचा सफ़ेद ज़ीरा। पुदीने की आधी गड्डी यहाँ पे मैंने ले ली है, वो मैंने वॉश करके वो डाल दी है। हम इन सब चीज़ों को एक जग में डाल लेंगे। इसके अलावा मैंने यहाँ पे बारीक हरी मिर्ची इस्तेमाल की हैं, आप चाहें तो मोटी वाली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वो मैंने तीन से चार अदद ले ली हैं। हरा धनिया यहाँ पे मिल लिया है, वो भी मैंने आधी गड्डी लिया है। ठीक है जी, इन सब चीज़ों का हम बीटर में जग में डाल लेंगे। जग में डालने के बाद इसके बाद मैंने चार अदद प्याज़ें ली हैं जिनको मैंने रफ़ फॉर्म में काट लिया है। चॉप कर लें या स्लाइस कर लें प्याज के, किसी भी तरीके से कर लें, क्योंकि हमने इसको ब्लेंड ही करना है। ठीक है जी, वो प्याज मैंने इसके अंदर छील के डाल दी है। इसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे। इसको हमने बहुत अच्छा सा पीसना है ताकि इसका पेस्ट रेडी हो जाए। ये देखिए, मैंने chutney को बहुत अच्छा सा पीस लिया है। ये हमारी हो गई है pyaz ki khatti chutney ready. आप लोगों ने इसको ज़रूर ट्राई करना है और बताना है आप लोग को कैसी लगी। ये देखें, ज़बरदस्ती हमारी रेडी हो गई है chutney. अब हम चलते हैं imli ki khatti chutney की तरफ। यहाँ पे मैंने एक प्याली imli ले ली है, एक प्याली चीनी और इसके अलावा मैंने कुटी लाल मिर्चें और सफ़ेद ज़ीरा लिया है। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग आधी प्याली पानी ले लेंगे, उसके अंदर एक प्याली हमने imli का पल्प लिया है और इसके डबल जो है वो हम चीनी का इस्तेमाल करेंगे। हमने एक प्याली अगर imli का पल्प लिया है तो यहाँ पर हम दो प्याली चीनी इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, आधे चाय का चमचा नमक डाला है मैंने यहाँ पर, एक चाय का चमचा कुटी लाल मिर्चें डाली हैं और आधा चाय का चमचा सफ़ेद ज़ीरा डाला है मैंने। ये डालने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से चूल्हे पे रख के मीडियम फ्लेम पर हम इसको हल्की आंच पे पकाते रहेंगे। हमने चमचा मुस्तकिल चलाना है ताकि हमारी चीनी जो है वो नीचे लग ना जाए। अच्छा, अब हमने इसको इतना पकाना है। पकाने के बाद देखिए ये ऊपर आती जा रही है, इसमें मुस्तकिल चमचा चला रही हूँ। हमने इतना पकाना है कि पक पक के इसका पानी जो है, चीनी का अपना पानी जो निकलेगा वो आधा रह जाए। ये देखें, यहाँ पर मैं इसको आपको दिखाती हूँ, पक पक के ये अच्छी खासी गाढ़ी होने लगी है और ये देखें इस तरीके से इसका पानी जो है वो आधा रह गया है। जी जनाब, ये हमारी chutney रेडी हो गई है। आप लोगों ने इसको ज़रूर ट्राई करना है। ये chutney हम दही बड़ों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गोलगप्पे का में भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये chutney को बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आप लोगों ने इसको ज़रूर ट्राई करना है और मुझे बताना है कि आपको ये imli ki khatti meethi chutney कैसी लगी।
ये हमारी दोनों चटनियाँ रेडी हो गई हैं, imli ki chatni और pyaz ki chatni. आप लोगों ने इसको ट्राई करना है और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि आप लोगों को कैसी लगी। मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट Recipe में आपके सामने हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।